रॉयल चैलेंजर्स बैंगलोर की टीम टाटा वीमेंस प्रीमियर लीग के दूसरे एडिशन की चैंपियन बन गई है, जबकि पुरुष टीम बीते 16 साल से चैंपियन नहीं बन पाई है। रविवार को खेले गए फाइनल में बैंगलोर ने दिल्ली को आठ विकेट से हरा कर ट्रॉफी पर कबजा किया। क्रिकेट पंडितों ने दिल्ली को मजबूत बताया था। दाव दिल्ली कैपिटल्स पर लगा हुआ था क्योकि मेग लैनिंग की करिश्माई कप्तानी में दिल्ली की टीम आठ मैचों में बारा अंकों के साथ लीग मुकाबले में टॉप पर रही थी। ने निराश नहीं किया। शुक्रवार को एलिमिनेटर में पिछले चैंपियन मुंबई इंडियन्स को पांच रनों से हरा दिया और फाइनल में तमाम क्रिकेट पंडितों के गलत साबित करते हुए रॉयल चैलेंजर्स बैंगलो ने खिताब पर कबजा कर लिया। दिल्ली कैपिटल्स की टीम टूर्नामेंट के पहले सीजन में भी फाइनल में पहुची थी। पिछली बार मुंबई से साथ विकेट से हारी थी। दिल्ली का अरुन जिटली स्टेडियम दर्शकों से खचाखच भरा हुआ था। दिल्ली कैपिटल्स की कप्तान मेग लेनिंग ने टॉस जीत कर पहले बल्लेबाजी करने का फ्रैसला किया। रॉयल चैलेंजर्स बैंगलोर की कप्तान स्मृती मंधाना ने टॉस के बाद बातचीत में बताया कि वे भी पहले बल्लेबाजी ही करती। मेग लेनिंग और शेफाली वर्मा ने दिल्ली को अच्छी शुरुवात दिलाई दोनों ने पावर प्ले में 10.17 के रन रेट से 61 रन जोडे ऐसा लगा कि इस बार सबसे दमदार प्रदर्शन कर फाइनल में पहुची टीम एक बड़ा स्कोर खड़ा कर लेगी लेकिन फिर मैच में बड़ा मोड आया सोफी मोलिनेक्स ने एक ही ओवर में तीन विकेट लेकर दिल्ली की बल्लेबाजी की कमर तोड़ दी और रोयल चैलेंजर्जर्स बैंगलोर की मैच में जबरदस्ट वापसी कराई पारी के आठवे ओवर में सोफी मोलिनेक्स ने लैनिंग और शेफाली की एक तरनाक हो रही साजेदारी को तोड़ा शेफाली वर्मा ने 27 गेंदों पर 44 रन बनाएं जिनमें 2 चौके और 3 छक्के शामिल थे एक गेंद बाद सोफी जेमिमा रोडरिक्स को शून्य पर आउट कर दिया और अगली गेंद पर एलिस कैपसी भी उनका शिकार बन गई स्वीप के लिए जाते समय कैपसी बहुत ज्यादा आगे निकल गई और पूरी तरह से चूक गई और गेंद स्टंप से टकरा गई चौसट के स्कोर पर तीन विकेट गिर गए श्रैंका पाटिल ने कप्तान मेग लैनिंग 23 रन पर पविलियन भीज दिया लेंथ बॉल को ओन साइड पर पुश करने की कोशिश में लैनिंग चूक गई और बैक फूट पर गेंद उनके पैड से जातकरा आई दिल्ली कैपिटल्स की पारी बिखरती चली गई आशा शोभना ने एक ही ओवर में ओलराउंडर मारिजैन कप और जेस जोनासेन की विकेट लिया रॉयल चैलेंजर्स बैंगलोर के गेंद बाजो ने दिल्ली की पारी नौ गेंद रहते सिर्फ 113 रन पर समेट दी नौ विकेट स्पिनरों के हाथ लगे श्रैंका पाटिल ने 12 रन देकर 4 जबकि सोफी मोलिनेक्स ने 20 रन देकर 3 विकेट लिये बैंगलोर की कप्तान स्मृती मंधाना और सोफी डिवाइन ने 114 रन का पीछा संभल कर शुरू किया पावर प्ले में सिर्फ 25 रन बने मगर विकेट नहीं गिरे कीवी बल्लेबास सोफी डिवाइन ने राधा यादव के एक ही ओवर 3 चौके और एक छक्का सहित 18 रन बनाकर रनगती बढ़ाने की कोशिश की शिखा पांडे ने दिल्ली कैपिटल्स को पहली और अहम सफलता दिलाई डिवाइन 32 रन बनाकर आउट हुई स्कोर अभी 49 रन तक ही पहुँचा था मंधाना और आलराउंडर एलिस पेरी ने 33 रन जोड स्कोर 82 रन तक पहुँचाया मिन्नू मानी ने स्मृती मंधाना का बड़ा विकेट हासल कर मैच में रोमांच लाने की कोशिश की स्मृती ने आउट होने से पहले 31 रन बनाए टीम को जीत के लिए अभी 30 गेंद पर 32 रन बनाने थे अनुबवी एलिस पेरी ने रिचा घोश के साथ मिलकर तीन गेंद शेश रहते जीत दिला दी ओल राउंडर एलिस पेरी की RCB की सफलता में सबसे बड़ी भूमी का रही टूर्नामिंट में सबसे ज्यादा 347 रन बनाने के अलावा इस ऑस्ट्रेलियाई खिलाडी ने गेंद से भी प्रभावशाली प्रदर्शन किया है और साथ विकेट लिए दिल्ली कैपिटल्स की कप्तान मेग लैनिंग ने आगे बढ़कर टीम का नित्रित्व किया है और 9 पारियों में 331 रन बनाएं और सबसे ज्यादा रन बनाने वाले में दूसरे नंबर पर रही दिल्ली की टीम का प्रदर्शन कितना जबर्दस्त रहा इसका अंदाजा इस बात से लगाया जा सकता है कि इस सीजन टीम लीग में सिर्फ दो मैच हारी थी मुंबई इंडियन्स और यूपी वारियर्स के खिलाफ लेकिन फाइनल में टीम बुरी तरह बिखर गई रॉयल चैनलेंजर्स बैंगलोर की गेंदबाजी टूर्नामेंट में प्रभावशाली रही श्रेयंका पाटिल ने सबसे ज्यादा तेरह जबकी आशा शोभना ने बारह विकेट लिए